जय हिंद साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका result guru UP exam में। जैसा कि आपको पता है, आपने थंबनेल देख लिया है, यहाँ हम बच्चे 15 से 20 मिनट के अंदर कम से कम 15 क्वेश्चन निपटाने वाले हैं जो आपके विभिन्न एग्जाम में आए हुए हैं, सिर्फ और सिर्फ चुनाव आयोग से संबंधित प्रश्न है। ठीक है, तो आप चुनाव आयोग से संबंधित अनुच्छेद जानते ही होंगे, सारे प्रावधान जानते होंगे, तो आज हम इन पर प्रश्न करेंगे, वो आपका अपना नॉलेज चेक कर लीजिएगा कि आपको कितनी समझ है चुनाव आयोग से संबंधित प्रावधानों की। ठीक है, तो क्वेश्चन हम शुरू करते हैं आज के। ये विभिन्न एग्जामों के प्रश्न है, सिर्फ और सिर्फ आपके UPSSSC PET में आए हुए प्रश्न नहीं है, बाकी हम और भी क्वेश्चन लेके आएंगे जो UPSSSC PET में आए हुए हैं, वैसे ही क्वेश्चन लेके आएंगे। एग्जाम्पल के तौर पर पिछले बार क्वेश्चन पूछा गया था कि मानव अधिकार आयोग जो होता है, ह्यूमन राइट कमीशन होता है, किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है, इसका नोडल मंत्रालय क्या है, इसका जवाब गृह मंत्रालय था। ऐसे ही और भी बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर पूछा जा सकता है सीबीसी के किस मंत्रालय के तहत है, किसी मंत्रालय के तहत है या नहीं है, ऑब्वियसली नहीं है, लेकिन ये जवाब है, लेकिन फिर भी प्रश्न बन सकता है। ऐसे और भी प्रश्न बन सकते हैं। आपका जो सीआईसी होता है, चीफ चीफ इंफॉर्मेशन कमीशन, मतलब सूचना आयोग, ये किस मंत्रालय के तहत होता है, इसका नोडल मंत्रालय क्या होता है, ऐसे प्रश्न बन सकते हैं। तो आपको तैयार रहना होगा, तैयारी को दुरुस्त करना होगा, थोड़ी अपनी नजरें विकसित करनी होगी ताकि काफी दूर का देख सकें। ठीक है, वो बोलते हैं ना बाजीराव, वो बाज की जैसी नज़र, तो ऐसी बाज की जैसी नज़र और बगुले जैसा ध्यान आपका भी होना चाहिए ताकि बेहतर तरीके से आप अपनी तैयारी को मुकम्मल कर सकें और इस बार सिलेक्शन हासिल कर सकें। चलिए क्वेश्चन करते हैं यू अपने चुनाव आयोग से संबंधित। आइए तो पहले प्रश्न की बात कर लेते हैं। पहला प्रश्न है आज का, तारकुंडे समिति का संबंध है, बताइए जल्दी से इसका जवाब बताइएगा। आप लोग मन में सोच लीजिएगा, बाकी मैं इसका जवाब लगा दे रहा हूँ, आपको अपना नॉलेज भी चेक करना है, ये भी इस लेक्चर की शर्त है, इस लेक्चर का फायदा उठाइए आप। तो चुनाव व्यवस्था में आमूल सुधार, चुनाव में अपराधी तत्वों की वृद्धि पर प्रतिबंध, राज्य द्वारा निर्वाचन के लिए वित्तीय सहायता, चुनाव में काला धन के बढ़ते प्रभाव पर रोक। क्या हो जाएगा भैया तारकुंडे समिति का संबंध है? तो ऑब्वियसली अगर हम चारों ऑप्शनों की बात करें तो चारों ही ऑप्शन सही हैं, लेकिन फिर भी इसमें आपका चुनाव व्यवस्था पर आमूल सुधार इसका एक सही विकल्प हो जाएगा। बाकी ये भी इसके कहीं ना कहीं ऑप्शन सही है, लेकिन इसका पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। आइए बात कर लेते हैं। देखिए भैया तारकुंडे समिति का क्या मतलब, आपको तो फिर यहाँ पे एक प्रश्न बनता है कि और चुनाव आयोग संबंधित और समितियां कौन कौन सी हैं, ये भी एग्जाम में प्रश्न बन सकता है। तो आइए सुन लीजिए, एक मिनट की बात है। आपकी तारकुंडे समिति हो जाएगी, इसके बाद इंद्रजीत समिति हो जाएगी, आपने इसका नाम सुना होगा। इसके बाद आप तो आप जानते हैं तारकुंडे समिति किसके कौन अध्यक्ष थे इसके, जयप्रकाश नारायण जेपी इसके अध्यक्ष हुआ करते थे। इंद्रजीत गुप्ता समिति उन्नीस सौ अंठानवे में आई। इसके बाद में आपकी election commission of India report आई 2004 में। इसके बाद आपकी दिनेश गोस्वामी समिति आई।
ये भी बहुत एक महत्वपूर्ण समिति मानी जाती है। लॉ कमीशन ऑफ इंडिया की रिपोर्ट आई फिर से निन्यानवे में। वीरप्पा मोइली की समिति, ये भी काफी महत्वपूर्ण है। वीरप्पा मोइली समिति आई। इसके बाद इसके बाद आपकी बोहरा कमेटी आई उन्नीस सौ तिरानवे में। कौन सी कमेटी भाई? बोहरा कमेटी, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस। और इसके बाद वेंकट चलैया कमेटी आई आपकी, नेशनल कमीशन दो हज़ार दो में आई। और इसके बाद टंका कमेटी दो हज़ार दस में। ये सारी कमेटी हैं जो आपके चुनाव आयोग से संबंधित है, चुनाव सुधार से संबंधित है, याद रखिएगा, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न था। आगे बढ़ते हैं। पार्लियामेंट द्वारा दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में निर्मित कानून के अनुसार एक नागरिक के वयस्क होने की कानूनी आयु क्या है, आ, कानूनी आयु क्या है, सॉरी आयु क्या है बताइए। तो इसका प्रश्न जल्दी से जवाब बताइएगा। उन्नीस सौ निन्यानवे पार्लियामेंट द्वारा दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे एक ये बाकायदा कानून है हमारे देश में। ये आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है, पिछला वाला भी, ये भी, और सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर हैं, किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए, सिर्फ यूपी के एग्जाम नहीं कहीं और एग्जाम में भी आए हुए हैं। नागरिक के वयस्क होने की कानूनी आयु क्या है? ऑब्वियसली हम सब जानते हैं अठारह वर्ष जो होता है हमारे यहाँ पर उसको वयस्क माना जाता है, आप जानते हैं। वैसे भी एक हाल फिलहाल में लोकसभा में विधेयक भी पारित हो चुका है अभी तक। अब माना जाएगा अगर लड़की अठारह साल से कम उम्र की है, उसकी शादी होती है तो उसको रेप माना जाएगा। अगर उसका पति उसके साथ शारीरिक संबंध बनाता है अठारह साल से कम उम्र में शादी करने के बाद भी, तो उसको रेप की श्रेणी में माना जाएगा। ये एक अच्छा मुझे लगता है चीज़ है, ताकि बच्चियों को, जो हमारी बच्चियां हैं, इनकी जल्दी शादी ना हो और लोग कहीं ना कहीं डरें, क्योंकि आप जानते हैं बाल विवाह हमारे देश में चल ही रहे हैं। जया जेटली कमेटी भी बनी थी, उसने हाल हाल फिलहाल कहा था कि भैया आप इक्कीस साल कर दीजिए लड़कियों की कम से कम शादी की आयु, मतलब लड़कियां इक्कीस साल की होनी चाहिए, इक्कीस साल से कम की आयु की लड़कियों की शादी नहीं होनी चाहिए। जया जेटली कमेटी भी बनी थी हाल फिलहाल, ठीक है। तो अठारह साल इसका सही जवाब है। ये आपका दिसंबर उन्नीस सौ निन्यानवे में एक कानून भी बना था इसको लेके। प्रत्यक्ष निर्वाचन किसे कहते हैं? आपका एक प्रश्न है, ये प्रीवियस ईयर एग्जाम का प्रश्न है। तो निर्वाचक मंडल द्वारा प्रतिनिधि चुनना, अभिजात वर्ग द्वारा प्रतिनिधि चुनना। अभिजात वर्ग जानते हैं जो आपके अपर क्लास होते हैं और जो थोड़ा सा पैसे वाले क्लास होते हैं, ऐसे मान लीजिए, आसान भाषा में समझ लीजिए। जनता द्वारा प्रतिनिधि चुनना, इनमें से कोई नहीं। तो ऑब्वियसली हम सब जानते हैं अब्राहम लिंकन की हमें परिभाषा याद है, जनता के द्वारा जनता के लिए जनता का शासन ही लोकतंत्र कहलाता है, हम जानते हैं, बहुत अच्छी परिभाषा है। तो प्रत्यक्ष निर्वाचन किसे कहते हैं? जनता द्वारा प्रतिनिधि चुनना, मतलब सीधे प्रतिनिधि चुन लेना जनता के द्वारा, इसको प्रत्यक्ष निर्वाचन कहा जाता है। स्विट्जरलैंड वगैरह में ये सब पाया भी जाता है, जहाँ पे जनता सीधे प्रतिनिधि चुनती है, उनको वापस भी कर सकती है, वो खैर अलग प्रावधान होता है। तो ये प्रत्यक्ष निर्वाचन के अंतर्गत आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं भैया, उपचुनाव कराया जाता है। उपचुनाव कराया जाता है दो वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद, पांच वर्ष बाद या कभी भी। कब कराया जाता है? एग्जाम्पल के तौर पे कोई नेताजी हैं, उन्होंने चुनाव लड़ा और बीच में वो लटक गए या फिर कुछ मतलब मर गए, मर गए अच्छी नहीं लगती भाषा, लेकिन क्या करें, थोड़ा सा नेताजी लोग होते हैं, राजनेता होते हैं, तो उनके मामले में ये सब भाषा भी चल जाती है, क्योंकि ये अब इतने उत्तरदायित्व वाले पद पे होते हैं तो बोल देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो अगर नेताजी कहीं मर गए या फिर कुछ उनको हो गया तो उपचुनाव कराया जाता है उस सीट पे, तो ये कभी भी करवाया जा सकता है, कभी भी चुनाव करवाया जा सकता है। एग्जाम्पल के तो कोई लोकसभा विधानसभा की सीट आपकी चली गई, खाली पड़ी है, तो उस पर दोबारा से चुनाव करवाता है इलेक्शन कमीशन ही चुनाव करवाता है। एग्जाम्पल याद रखिएगा, विधानसभा और लोकसभा के चुनाव कौन, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया करवाता है। जबकि आपके जो चुनाव होते हैं पंचायत के, मेयर के चुनाव होते हैं, पंचायत के चुनाव होते हैं, जिला अध्यक्ष के चुनाव होते हैं, ये करवाया जाता है राज्य चुनाव आयोग के द्वारा। अनुच्छेद 243 के लिए अलग से प्रावधान है, 243 के द्वारा राज्य चुनाव आयोग ये चुनाव करवाता है, याद रखिएगा। ये कौन से राज्य निर्वाचन आयोग की बात कर रहा हूं मैं, बाकी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया तो अलग ही है, 324 अनुच्छेद में शुरू होता है, 324 से तीन सौ उनतीस, ठीक है, याद रखिए राज्य निर्वाचन आयोग अलग है। आगे बढ़ते हैं, किसी निर्वाचन के दौरान किसी राजनीतिक दल के उम्मीदवार की मृत्यु हो जाती है या मर जाते हैं तो इस इस स्थिति में कितने दिनों के अंदर दूसरा प्रत्याशी खड़ा करना पड़ता है, एक प्रावधान ही है बाकायदा, जो अलग से चुनाव आयोग होता है उसकी अपनी एक अलग पुस्तिका है, उसके अपने तरीके हैं। तो ऐसा ही एक प्रश्न बना हुआ है, आपके एग्जाम में ये प्रश्न आ भी चुका है, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, किस एग्जाम का कोई फर्क नहीं पड़ता है, प्रीवियस ईयर, ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। निर्वाचन के दौरान किसी राजनीतिक दल के उम्मीदवार की मृत्यु हो जाती है तो कितने दिन के भीतर नया उम्मीदवार खड़ा करना होता है, तो अब इसका जवाब है भैया सात। ऐसे टिकी प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकते हैं क्योंकि आजकल आने भी लगे हैं, जिसमें आपको सोचना पड़ सकता है। हम बहुत बार पढ़ते हैं, हमने तीन सौ चौबीस पढ़ लिया, अनुच्छेद पच्चीस छब्बीस पढ़ लिया, सब पढ़ लिया, लेकिन ऐसे ट्रिकी प्रश्न भी बनते ही हैं, इनको भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो सात दिन इसका सही जवाब हो जाएगा, ठीक है, सात दिन। चलिए अच्छी बात है, आगे बढ़ते हैं। भारत की निर्वाचन पद्धति निम्न में से किस देश की निर्वाचन पद्धति के अनुरूप है? ये एक प्रश्न पूछा गया है, भारत की निर्वाचन पद्धति जो हमारे यहाँ चुनाव होते हैं किस देश के से ये प्रक्रिया ली गई है, या फिर ऐसे समझ लीजिए, या किस देश जैसे होते हैं, ये एक प्रश्न पूछा गया है। तो आप अगर भारतीय संविधान देखें तो बिल्कुल मिला जुला आपका जवाब होगा कि जैसे हमने आ, हमारी जो निर्वाचन प्रक्रिया हमने कुछ अमेरिका से ग्रहण किया, कुछ कनाडा से ग्रहण किया, कुछ ब्रिटेन से ग्रहण किया, ऐसी एक मिलीजुली प्रक्रिया हमने बहुत सारे देशों से संविधान से कुछ चीज़ें बोरो की हैं, हालांकि बोरो नहीं की हैं, इसको हमने अपने हिसाब से अपनाया हुआ, तो हमारी ही चीज़ें हैं वो। तो इसके जवाब भैया आपका ब्रिटेन हो जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं भारत में संसदीय व्यवस्था का शासन है, हमारे यहाँ लोकसभा विधानसभा के जिस तरीके से चुनाव होते हैं और संसदीय व्यवस्था ये आप जानते हैं, ये संसदीय व्यवस्था मूल ढांचे का भाग भी है। तो ये सब हमने कहाँ से, ब्रिटेन से बोरो किया हुआ है, ठीक है, ब्रिटेन से बोरो किया हुआ है, तो इसका ब्रिटेन सही जवाब हो जाएगा हाल फिलहाल, ठीक है, याद रखिएगा, काफी महत्वपूर्ण है ये प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं। निर्वाचन आयोग, सर्वोच्च न्यायालय, संघ लोक सेवा आयोग, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का कार्यालय जैसी संस्थाओं में कौन सा लक्षण समान है, मतलब ये कौन सा लक्षण समान है जो सारे विकल्पों में, सारे सारे शब्दों में देखा जा सकता है। तो हम जानते हैं परामर्शदात्री संस्थाएं बिल्कुल भी नहीं है, ये परामर्शदात्री बस नहीं है, और भी इनके काम है। संविधानेतर यानी संविधान के अलग बनी है, बादें बनी, एग्जाम्पल नीति आयोग नहीं भैया। विधानमंडलों द्वारा नियंत्रित है, ऐसा भी नहीं है भैया। ये संवैधानिक संस्थाएं बिल्कुल संवैधानिक संस्थाएं, साथ में इनको ऑटोनोमस भी पावर है, ये अपने ऑटोनॉमी को ध्यान में रखते हुए आ, काम कर सकती है। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे दिख दिया हुआ है निर्वाचन आयोग। पता है जब टी एन शेषन साहब निर्वाचन आयुक्त बने तो उनको उनके आगे लिखा जाता था भारत सरकार, निर्वाचन आयोग भारत सरकार। तो उन्होंने कहा हम भारत सरकार नहीं है, भारत सरकार का नाम अलग लिखिए, निर्वाचन आयोग अलग प्रावधान है, संविधान में अलग स्थान दिया हुआ है। तो कृपया करके जो आप निर्वाचन आयोग के आगे भारत सरकार लिख देते हैं ना, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, इसको हटाइए, इसको नहीं लिखिए, कोई इस्तेमाल मत करिए। निर्वाचन आयोग एक स्वतंत्र पद है। तो टी एन शेषन साहब तो हम जानते हैं बहुत ही क्रांतिकारी व्यक्ति थे, हालांकि चुनाव नहीं जीत पाए वो लोकसभा का, नहीं तो आज हमारी, अब तो नहीं है, लेकिन जब हमारी अगर लोकसभा में बैठे होते तो क्या लोकसभा की शान होती, ये देखते ही बनती है। तो ये मान सकते हैं कि हमारे देश में जो जनता है तो उसका मानसिक उत्थान या फिर उसकी क्षमताएं या फिर उसकी ये मान सकते हैं उसकी प्रबुद्धता कितनी है, ये दर्शाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। खैर अपना सही गलत सबका अपना अपना होता है। कहते हैं ना जैन में स्यादवाद का सिद्धांत होता है कि अलग सबका सही अलग अलग होता है, तो बस ऐसा ही हमारी जनता का भी। देखिए ये तो अपनी एक मतलब ये लिस्ट है, ये किस चीज़ की लिस्ट है भैया, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ की लिस्ट है। इसमें इलेक्शन कमीशन आ जाएगा, ईसीआई आ जाएगा, इसमें यूपीएससी आ जाएगा, एसपीएससी आ जाएगा, यानी राज्य सेवा आयोग। ये भी आपके संवैधानिक संस्थाएं होती हैं। जो राज्य सेवा आयोग होता है ना, इसके लिए बाकायदा संविधान में अनुच्छेद है अलग से यूपीएससी, उसी क्लॉज में आप देखेंगे आपको एसपीएससी मिलेगा और संयुक्त लोक सेवा आयोग भी मिलेगा। तो ये भी संवैधानिक संस्थाएं। फाइनेंस कमीशन हम जानते हैं, एन के सिंह अभी करंट में है। नेशनल कमीशन फॉर एससी हम जानते हैं, एसटी भी हो जाएगा ये भी। इसके अलावा अब तो ओबीसी भी हो गया, अब ओबीसी कमीशन भी आपका संवैधानिक संस्था बन गया है। Special office for linguistic minorities, okay, controller and auditor general of India, ये ध्यान रखिएगा, special office for linguistic minorities, जो भाषा के पिछड़े वर्ग है ना, जो भाषा अल्पसंख्यक है, इनके ये भी, इनका भी जो ऑफिस होता है इनके आयोग का, ये भी संवैधानिक संस्था है। अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, ये तो हम जानते हैं, advocate general of India of the state, ये सब भी संवैधानिक संस्था है। नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज कौन कौन सी है सुनिएगा। प्लानिंग कमीशन, प्लानिंग कमीशन अब नीति आयोग बन गया है, बहुत छोटी सी बात है, कोई बड़ी बात नहीं। नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल, ठीक है, राष्ट्रीय विकास परिषद, इसको ध्यान में रखना जाना जरूरी है आपके लिए, क्यों यहाँ पे आप कंफ्यूज हो सकते हैं और एक यहाँ कंफ्यूज हो सकते हैं, तो, तो मैंने ये बता दिया है national office for linguistic minorities, ठीक है। आपको अगर ये दिखाई ना दे रहा हो तो कृपया करके दो मिनट के लिए अपने जो फ़ोन है, यूट्यूब है, उसकी सेटिंग बदल दीजिएगा, उसको 720 पे कर दीजिएगा क्वालिटी को। नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, यही क्वेश्चन आया था आपके UPSSSC PET 2022 में। इसका नोडल मंत्रालय कौन था आपका? गृह मंत्रालय, ये प्रश्न बना था। स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन हो जाएगा, ठीक है। Central information central information commission हो जाएगा सीआईसी, और स्टेट इंफॉर्मेशन कमीशन हो जाएगा। और ये ये भी आपका सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन है, ये भी किसी नोडल मंत्रालय के अंतर्गत आता है, तो उसको चेक कर लीजिएगा। बाकी मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, इसका पर्सनल ट्रेनिंग से संबंधित मंत्रालय है, देख लीजिएगा एक बार। Central bureau of investigation CBI, Lokpal and Lokayukta, ये आपकी क्या है, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज है। इसका मतलब ये मत समझिएगा अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल, दोनों शब्दों में अंतर है, असंवैधानिक और संवैधानिकतर या अतिरिक्त संविधान मतलब गैर संवैधानिकतर, तो इसे गैर संवैधानिकतर, ये दोनों शब्दों में अंतर होता है, ध्यान रखिएगा। असंवैधानिक होता है जो संवैधानिक उपयुक्त नहीं है, और गैर सम या संविधानेतर होता है कि संविधान के अतिरिक्त बनी हुई बॉडी, दोनों में अंतर होता है, शब्दों में याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन हुए हैं, आपका ये प्रश्न बन चुका है, तो हम सब जानते हैं आपका इसका जवाब क्या हो जाएगा, इसका सुकुमार सेन हो जाएगा। लेकिन इसके अलावा एक और प्रश्न बना था कुछ दिनों पहले आपके एक एग्जाम में, आरबीआई का कोई एग्जाम था कि द्वितीय चुनाव आयुक्त, द्वितीय मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे, ये प्रश्न बना था। ये बना था इस बार एक प्रश्न के द्वितीय मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे, ऐसे प्रश्न बना हुआ था। ऐसे प्रश्न आजकल बन भी रहे हैं, तो आइए इनको देख लेते हैं। तो पहले तो सुकुमार सेन हो जाएंगे भैया, 21 मार्च 1950 से 19 दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठावन तक। ये डेटा आपका कहां से लिया गया है भैया, ये डेटा आपका उठाया गया है चुनाव आयोग की साइट से, ठीक है, जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है ना, इसकी साइट से डेटा उठाया गया है, तो परेशान मत होइएगा, आपका पूरा ऑथेंटिक डेटा है। चलिए बात करते हैं दूसरे कौन थे, केबी के सुंदरम। केबी के सुंदरम ये आपके दूसरे मुख्य चुनाव आयुक्त थे, ये हमको इनका नाम आपको याद होना ही चाहिए, काफी महत्वपूर्ण नाम है। इसके अलावा एक और शब्द आपका आता है, एक और नाम आता है कि पहली महिला मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, तो यह है श्रीमती बी एस रमादेवी, उन्नीस सौ नब्बे से लेके नवंबर उन्नीस सौ नब्बे से ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ नब्बे तक रही हैं। काफी क्रांतिकारी महिला थी, कुछ समय के लिए रही हैं, तो इनका नाम भी आप याद रखिएगा। बाकी टी एन शेषन साहब को हम जानते हैं, बारह दिसंबर उन्नीस सौ नब्बे से ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे तक रहे थे टी एन शेषन साहब। एक बार लालू प्रसाद यादव ने कहा था टी एन शेषनवा को आ, मतलब मारने का मन करता है टी एन शेषनवा को, लालू प्रसाद यादव ने कहा था, क्योंकि उनको मना कर दिया था कि हम चुनाव नहीं आपके यहाँ करवाएंगे जब तक आप चुनाव सुधार नहीं करेंगे, पारदर्शिता नहीं बदलेंगे, क्योंकि आप जानते हैं बिहार में तो बड़ी आसानी से बूथ कैप्चरिंग बहुत आसान चीज थी उस समय। चलिए आगे बढ़ते हैं, तो तीन नाम याद रखिएगा, सुकुमार सेन, केबी के सुंदरम, ठीक है, ऐसा लग रहा है जैसे किसी वोल्टेज हाईलाइट का मतलब जो हाई वोल्टेज लाइन का नाम हो, केबी के सुंदरम, केबी के शुरुआती नाम, और बी एस रमादेवी भी याद रखिएगा, ये काम के आपके नाम रहेंगे सारे। चलिए आगे बात करते हैं।
निर्वाचन आयोग का चेयरमैन कौन होता है भैया? चेयरमैन हम जानते हैं, अध्यक्ष कौन होता है? ऑब्वियसली मुख्य निर्वाचन आयुक्त होता है। इसके अलावा आप जानते हैं दो और अतिरिक्त निर्वाचन आयुक्त होते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर प्रेजेंट में कौन है? तो आपके Shri Rajiv Kumar ji, chief election commissioner कौन है आपके? श्री राजीव कुमार जी हैं। ये देखिए बढ़िया मोटे मोटे से श्री राजीव कुमार हो गए। इसके अलावा अनूप चंद्र पांडे आपके इलेक्शन कमिश्नर हैं, श्री अरुण गोयल भी आपके इलेक्शन कमिश्नर हैं। तो दो अतिरिक्त चुनाव आयुक्त हैं, एक मुख्य चुनाव निर्वाचन आयुक्त है। सी एक है मुख्य निर्वाचन आयुक्त, बाकी सब चुनाव आयुक्त हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं भैया, नेक्स्ट प्रश्न की बात कर लेते हैं। आर्टिकल देखिए, इलेक्शन संबंधित कोई आर्टिकल है इनको भी देख लीजिए, क्योंकि रिवीजन कर रहे हैं तो अच्छे से ही रिवीजन कर लेते हैं। तो अनुच्छेद 324 से तीन सौ उनतीस तक आपके आर्टिकल पाए जाते हैं। कृपया करके इनको कभी आप ना बीआर एक्ट से पढ़ लीजिएगा। पता है क्यों? क्योंकि बीआर एक्ट से आजकल क्वेश्चन आ रहे हैं। अभी देखेंगे आप एमपीपीएससी 2021 का प्रश्न देखेंगे, 20 में वही प्रश्न बना, 21 में भी वही प्रश्न बना, सीधे सीधे लाइन लिखी हुई थी। किससे? आपके राष्ट्रपति संबंधित एक प्रश्न आया था। आ, मैं थोड़ा सा करेक्टर रिकॉग्नाइज नहीं कर रहा हूँ, लेकिन राष्ट्रपति संबंधित एक प्रश्न आया था, वो सीधे के सीधे बीआर एक्ट की उसने लाइन उठा के रख दी थी। तो बीआर एक्ट को पढ़ना शुरू कर दीजिए, बीआर एक्ट को देखना शुरू कर दीजिए, बहुत जरूरी चीज़ है। तो 324 से तीन सौ उनतीस तक आपके प्रावधान पाए जाते हैं इलेक्शन कमीशन संबंधित। चलिए आगे बढ़ते हैं। मुख्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति तथा उसको पदच्युत करने का अधिकार किसको है? क्या आपके प्रधानमंत्री को, मुख्य न्यायाधीश को है, राष्ट्रपति को है, संसद को है, किसको है? तो आपको पता है इसका अधिकार राष्ट्रपति को होता है, नियुक्ति भी करता है और पद से हटाना होता है तो पद से भी राष्ट्रपति ही हटाता है। हालांकि इसका Current Affairs भी बहुत आपके लिए महत्वपूर्ण है। पता है क्यों? क्योंकि हाल फिलहाल में आपके मतलब लोकसभा में सरकार एक विधेयक लेके आई है, जिसमें आप जानते हैं कुछ समय पहले सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि अब जो निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति होगी, मुख्य निर्वाचन आयुक्त की, उसमें सुप्रीम कोर्ट का जज भी होगा। तो इसको सरकार बाहर करना चाहती कि सुप्रीम कोर्ट का जज नहीं रहेगा जब हम निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति करेंगे, इसे विपक्ष का नेता होगा और पीएम जी होंगे और एक गृह मंत्री वगैरह भी होंगे। ऐसा एक विधेयक लेके आई है केंद्र सरकार आपकी। तो ये काफी काम की रहेगी। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ना आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है, याद रखिएगा, ठीक है। चलें आगे बढ़ते हैं भैया। तो भारत में मतदान की आयु सीमा को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कब किया गया, इसका प्रश्न का जवाब बताइए। बहुत ही मजेदार होने वाला है। पता है क्यों? क्योंकि आप जब गूगल करते हैं ना, आप गूगल करते हैं 21 वर्ष से 18 वर्ष कब किया गया था, तो इकसठवां संशोधन पढ़ते हैं आप, सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट पढ़ते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट। तो इसकी पता है डेट क्या लिखी होती है? उन्नीस सौ नवासी लिखी होती है बहुत जगह। जब आप गवर्नमेंट साइट से देखेंगे, देखिए यही अंतर होता है विकीपीडिया से गवर्नमेंट साइट से पढ़ने का। विकीपीडिया पे उन्नीस सौ नवासी लिखा है, जबकि आपके और गवर्नमेंट की साइट पर क्या लिखा है, उन्नीस ठीक है, तो इसका जवाब उन्नीस सौ अट्ठासी होगा, नवासी नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा यूपीपीसीएस ऑलरेडी इस पर प्रश्न पूछ चुका है और इसको क्या मान चुका है, उन्नीस सौ अट्ठासी मान चुका है। जो आपका सिक्सटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट आया था ना, ये उन्नीस सौ अट्ठासी में आया था, याद रखिएगा, नवासी में नहीं आया था। यूपी पीसीएस भी इसको उन्नीस सौ अट्ठासी सही आंसर मान चुका है। हालांकि बहुत सारी किताबें नवासी लिखा हुआ है तो लोग समझते हैं नवासी ही है, नहीं अट्ठासी है भैया। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो मिनिमम एज ऑफ वोट ये आप देख सकते हैं, पहले इक्कीस साल आयु हुआ करती थी, फिर इसके बाद उन्नीस सौ इक्यावन बावन में इक्कीस साल की आयु के लोग वोट दे सकते थे। इसको क्या किया गया, अठारह साल कर दिया गया आपके उन्नीस सौ अट्ठासी में सिक्सटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के माध्यम से। आपको इसमें किसमें बदलाव किया गया, अनुच्छेद तीन सौ छब्बीस में बदलाव किया गया। अनुच्छेद तीन सौ छब्बीस में बदलाव करके इसको क्या कर दिया गया, अठारह साल कर दिया गया, इक्कीस से अठारह साल, ठीक है। पहले आयु इक्कीस होती थी, फिर इसको अठारह कर दिया, क्योंकि अठारह साल में परिपक्व हो जाते हैं बच्चे, ऐसा सरकार मानती है। चलिए आगे बढ़ते हैं भैया। भारत के विभिन्न राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल का दर्जा देने का अधिकार किसको है? संसद, राष्ट्रपति, चुनाव आयोग, सर्वोच्च न्यायालय। ऑब्वियसली हम सब जानते हैं चुनाव आयोग को ये अधिकार होता है, चुनाव आयोग को ही ये अधिकार होता है। आप जानते हैं इस समय देश में कितने राष्ट्रीय दल हैं? छह राष्ट्रीय स्तर के दल हैं, जिनकी अगर हम बात करें, आइए बात कर ही लेते हैं। आपका आम आदमी पार्टी की झाड़ू हो जाएगी, एनपीपी की किताब हो जाएगी, मेघालय की ये पार्टी है, कौन कॉनराड संगमा की पार्टी, बाकी कांग्रेस का हाथ हो गया, सीपीआईएम है ये। ये कौन है भैया? ये सीपीआई नहीं है, सीपीआईएम है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि आप जानते हैं सीपीआई के बहुत सारे धड़े हैं, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के बहुत सारे धड़े हैं, जिसमें कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सवादी आपकी राष्ट्रीय स्तर की दल है, सीपीआई नहीं है। अब सीपीआई एलएम भी होती है, बहुत सारी सीपीआई में धड़े हैं, जैसे सीपीआई बस आपकी राष्ट्रीय पार्टी है। ये आपकी बहुजन समाज पार्टी का हाथी हो जाएगा और कमल का फूल हो जाएगा भाजपा का। तो ये आपकी हो गई राष्ट्रीय स्तर की पार्टी। बाकी आप जानते हैं जो आपके राज्य राज्य में भी आपका जब मेयर का चुनाव होता है, पंचायत का चुनाव होता है, उसमें भी एक चुनाव चिन्ह होता है, तो इसको चुनाव चिन्ह कौन देता है? राज्य निर्वाचन आयोग। राज्य निर्वाचन आयोग। तो क्योंकि आप जानते हैं पंचायती राज पंचायती राज जब आया था तो इसमें दो सौ तैंतालीस अनुच्छेद जोड़ा गया था, तो इसी अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस में, अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के अंदर दो सौ तैंतालीस के में निर्वाचन आयोग का प्रावधान है, अभी बता चुका हूं, फिर से बता दे रहा हूं। चलिए दो सौ तैंतालीस से लेकर दो सौ तैंतालीस जेड जी तक सारे प्रावधान है। इसमें आपके नगर पालिका भी हो जाएगी और पंचायत भी हो जाएगी। एग्जाम्पल के तौर पर क्लियर करें अगर तो दो सौ तैंतालीस से दो सौ तैंतालीस ओ तक आपकी किसके प्रावधान है, ये है पंचायत संबंधी प्रावधान। और अगर बात कर दी जाए दो सौ तैंतालीस दो सौ तैंतालीस ओ के बाद से बात कर दी जाए जेड जी तक, तो आपके हो जाएंगे नगर पालिका संबंधी प्रावधान या नगर निकाय संबंधी प्रावधान। इसको ऐसे समझ लीजिए, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा, याद रखिएगा। काफ़ी काम की जानकारी आपको बताई हुई है। ये आपके इलेक्शन कमीशन संबंधी क्वेश्चन थे, इसका एक पार्ट दो भी मैं लेके आऊँगा धीमे से जल, जल्दी ही। इसमें हम इस बार क्वेश्चन पता है ऐसे क्वेश्चन करेंगे जो क्वेश्चन आपके हाल फ़िलहाल के एग्जामों में आए हुए हैं और थोड़ा सा डिफ़िकल्ट टाइप के क्वेश्चन। एग्जाम्पल के तौर पे किसी अनुच्छेद से एक लाइन उठा के दे दी, ऐसे प्रश्न करेंगे। और कैसे प्रश्न करेंगे, थो, थोड़ा टफ टाइप के प्रश्न करेंगे। तो आपको क्या करना है, इन प्रश्नों के जवाब देने हैं आपको कमेंट बॉक्स में, लाइक करना है, सेशन को शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है आपके लिए। चलिए एक प्रश्न दे के जाता हूं मैं आपको, एक प्रश्न दिए देता हूं, ठीक है, रुकिएगा जरा, एक प्रश्न देता हूं। हाँ, आपको ये बताना है जो निर्वाचन संबंधी प्रावधान है, निर्वाचन संबंधी प्रावधान है, ये संविधान के किस भाग में है, संविधान के किस भाग में है, ठीक है, ये आपके लिए एक प्रश्न रहेगा, ठीक है। ये आप कमेंट बॉक्स में इसका जवाब दीजिएगा, मैं आपके आंसर का जवाब का इंतजार करूंगा। मिलते हैं किसी और सेशन में। नमस्कार, जय हिंद।
प्रमोट प्रमोट सकती है। ये इसलिए नहीं चल रही है।